हाई गाज आज मैं आपके लिए पांच रुपया में लाइवाय हैंडवास बनाने का एकदम सिंपल इजी ट्रिक लेके आई हूँ ये वीडियो अच्छा लगे तो कर दिजिएगा लाइक चैनल को कर लिजिएगा सब्सक्राइब और कमेंट करना तो बिल्कुल नहीं पांच रुपय में है फ्रेंड एकदम इजी है देखिए कितना ये जाग कर रहा है बहुत अच्छा से आगे आप देखिएगा फ्रेंड की हर एक प्रोसेस को इसमें मैं बहुत अच्छे से बताने का कोसिस की हूँ और बहुत जाला ये जाग भी करता है तो हमारा छोटी सी वीडियो है फ्रेंड तो फुल वाच कीजिएगा और कमेंट करके बताएगा एकदम देखिए बहुत ही अच्छा है मेरे कहने पर आप लोग विश्वास नहीं कीजाए एक बार जरू ट्राइ कीजिएगा मेरे कहने पर सिर्फ पांच रुपय में पांच रुपय में पचास रुपय का ये काम करता है अभी तो घर से निकलना भी मना है जैसा कि पता है क्या लोगडाउन में घर से बाहर नहीं निकलना है एकदम वीजी तरीके से घर का समान से बना सकते हैं आप लोग चलिए बनाना करते हैं स्टार्ट ठीक है और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल बुलिएगा अपने फ्यामली दोस्तों के साथ सेर भी कर दीजिएगा ठीक है ताकि उनको भी पांच रुपय में हनवस्त बनाना आ जाए चलिए तो नमस्कार दोस्तों आप सभी का भी हारी गल की तंदली की रसोई में स्वागत है आज मैं आपके लिए रेसीपी नहीं लेके आई हूं आज मैं आपके लिए कुछ अलग डिफ्रेंट ट्राइब करने की कोशिस किया है मैंने तो देखिए ये पांच वाला लाइब वाइस आ शाबुन है चलिए 5 रुपे में सिर्फ हैंवस बनाना में आपको बताती हूं चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पे साबुन को इससे पनी से अलग कर लिये हैं यहां पे मैं कदू कस ले लिये हैं तो अब इसको पतली वाली से कदू कस कर लेते हैं आप आराम आराम से देखते रहिएगा इस तरीके से पुरा का दुकस कर लेंगे बहुत ही युजफूल है फ्रेंड इस माहाल में जबकि अभी लगडान चल रहा है लगडान में घर से बाहर नहीं निकलना होता है तो आप एकदम इजी सामागरी से घर का सामागरी से हैंड वास बनाके आप अपने हाथ को प्लीन रख सकते हैं यह देखिए हमारा कदू कस हो गया यह देखिए कितना दुखी सुन्दर लग रहा है खुरा सा और बच्छा हुआ इसको भी कर लेते हैं यह देखिए फ्रेंड हमारा सावुन कितना सुन्दर से कदू कस हो गया है चलिए इसका हैंड वास बनाना हमें स्टार्ट करते हैं यहां पे एक बरतन ले लिए हैं अगर आपको पतली हैंड वास चाहिए एक ग्लास पानी डालिएगा हमें गारी चाहिए हमें इतना ही लिए हैं आधा ग्लास पानी लिए हैं देख सकते हैं आप यह देखिए एदम किलियर दिख रहा है आधा ग्लास पानी डालना है और इस इसको गुनगुना होने देंगे पहले पानी गुनगुना हो गया है अब इसमें मैं साबुन एड़ कर देती हूँ यह देखिए साबुन को एड़ कर देंगे और चमस से इसको हिला हिला के चलाएंगे इस तरीके से इसको हिला हिला के चलाएंगे और शाबुन को गलने देंग बहुत ही इजी है इस लोकडाउन में इस तड़के से हैंडवास बनाके बिल्कुल अच्छे से तैयार कर सकते हैं अभी घर से बाहर नहीं निकलना है तो एक बार मेरा ये ट्रिक जरूर अपनाईएगा ये देखिए गल जाएगा पुरा ये ऐसे चिपक गया है लेकिन निकल अच्छी तरह से हमारा साबुन गल के एकदम घोल बनके तैयार हो गया अब इसको जो भी थोड़ा बहुत देख सकते हैं बच गया है अब इसको बड़ी बाली प्लेट से इसको ढ़टके और छोड़ देंगे ताकि जो भी थोड़ा बहुत बचा है ये ताम अच्छी सिपी गल जाए जो भी आप बोलते हैं इस तरीके से तो इसको इसका ग्यास ओफ कर देते हैं अभी आपके सामने में ग्यास ओफ कर दी इसको ढख देते हैं आप ढख के और 10-15 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ठंदा होने के लिए बिल्कुल खोड़ें नहीं तो यह देखिए हमारा ग्योल विल्कुल तैयार हो गया है उसको ठंदा करने के लिए 15 मिनट चोड़ दिये थे अगम बिल्कुल ठंदा भी हो गया यह देकर गारहा भी हो गया है कितना सुंदर कितना सुन्दर घर में यह हैंडवास बना के आप यूज़ कर सकते हैं तो हैंडवास को बार बार हाद होना है इस माहल में करोना वाइरस से बसने के लिए अब इसमें मैं एड़ कर देती हूँ दो चमच बादाम का तेल बादाम रोगन देल है यह आप ग्लीसरीन भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है नई तो बाराम का तेल सबसे वेस्ट है इसमें के लिए देखिए दो चमच डाल देना है भर भर के ताकि हमारा हाथ रुखा रुखाटा करना हो एक दम अच्छा रहे मोलाइन सॉप्ट रहे इसलिए हम बाराम का बाराम का तेल एड़ किये हैं इसमें यह देखिए इसको मिलाकर अच्छी करह से पहले मिलाएंगे पांच मत इस तरीके से इसके बाद बोतल में भरेंगे यह देखिए फ्रैंड मेरे पास निहार नेचुरल का डबबा इसको अठ्छे से वास कर लिये हैं इससे यह निकलेगा इसको भी छुना नहीं परेगा अगर आपके पास हैंड वास का डबबा है तो उसमें भर सकते हैं लेकिन मेरे पास अभी नहीं है मिला नहीं होगा लेकिन कहीं मिला नहीं तो अब इसको इसमें आराम आराम से भर लेता हैं यह देखिए फ्रैंड अब इसको हम दिखाते हैं आपको जो किस तरह से यह कितना ज्ञाग देगा थोड़ा सा ही लेने पर करो ना देखिए कितना सुन्दर यह ज्ञाग दे रहा है यह देखिए होममेड हैंड वास कितना सुन्दर यह बना देख सकते हैं देखिए फ्रैंड कितना सुन्दर यह एकदम अच्छा से फेन फेन हुआ एकदम पांच रुपे में कोई महनत है वीडियो पसंद आया हो तो कर दि पिंजेगा सब्सक्राइब और कमेंट करना तो बिल्कुल न भूलिएगा ये देखिए हमारा एकदम कितना सुन्दर हैंडवास घर में ही बनके तयार हो गया है तो कमेंट करके बताईएगा जो हमारा पांच रुपे में लाइब वाई हेंडवास तैसा बन के तयार हुआ है सारा प्रोसेस फ्रेंड मैं आपको दिखा दी हूँ बारी की से कोई कहीं से प्राब्लम नहीं होगा आपको ये देखिए मैं दूर से दिखा देती हूँ आपको लाइक करना तो बिल्कुल न भूलिएगा फ्रेंड लाइक कर दीजेगा अपने फ्यामली दोस्तों के साथ सेर भी कर दीजेगा ताकि पांच रुपे में वो लोग भी हनवास तयार कर लेंगे और घर में बाराम कते सब को रहता ही है मैं लेती हूँ आप सबसे बिदाब बाई